Good morning. इससे पहले जो वीडियो थी उसमें मैं आपको हीलियम नियॉन गैस laser और रूबी laser को एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिस्कस करूँगा आपके साथ जो Semiconductor LASER है, उस Semiconductor LASER किस पॉइंट ऑफ व्यू से डिफरेंट है और किस पॉइंट पे ये वर्क करती है और आउटपुट क्या है और आउटपुट कैसे ऑब्जर्व करती है with the help of energy band diagram. तो इसको डायोड laser बोलते हैं and laser diode is an interesting variant of L E D. तो एल ई डी और आपका जो Semiconductor LASER है उनकी जो वर्किंग है वो सेम है और किस पॉइंट ऑफ व्यू से ये दो डिफरेंट हैं और आ, क्या वो पॉइंट है, इसको भी इस वीडियो लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा, राइट। तो लेकिन पहले ये बता दूं कि जो एल ई डी है, एल ई डी के अंदर आपका स्पॉन्टेनियस एमिशन वर्क करता है और जो laser है वहां पर स्टिमुलेटेड एमिशन वर्क करता है। जो कन्वेंशनल सॉलिड स्टेट और गैस laser हैं, जिसको कि आप रूबी laser और हीलियम नियॉन गैस laser के फॉर्म में पढ़ चुके हैं, वहां आपने ऑब्जर्व किया है discrete atomic energy level, right. और यहाँ आप Semiconductor LASER के अंदर आप रीड करेंगे एनर्जी बैंड इंस्टेड ऑफ कि आप एनर्जी लेवल की बात करेंगे। दूसरा पॉइंट यहाँ मैं जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो यहाँ जो करंट दी है, पंपिंग जो प्रोसेस है वो डायरेक्ट करंट मेथड यूज किया है और वो आपका है फॉरवर्ड बायसिंग। तो forward biasing we provide to the P N junction जो कि गैलियम आर्सेनाइड की है। और ये भी आपको माइंड में रखना चाहिए कि गैलियम आर्सेनाइड के अंदर जब इलेक्ट्रॉन और होल रिकम्बिनेशन करते हैं, उनका फ्यूजन होगा, तो वो वहाँ जो है ऑप्टिकल एनर्जी रिलीज करते हैं और इसीलिए गैलियम आर्सेनाइड वहाँ यूज करते हैं। सिलिकॉन और जर्मेनियम के अंदर जब इलेक्ट्रॉन और होल रिकम्बिनेशन होगा तो थर्मल एनर्जी रिलीज होती है। और आपने ऑब्जर्व किया होगा कि जो सेमीकंडक्टर मटेरियल सिलिकॉन जर्मेनियम से बने हैं वो कुछ देर के बाद गर्म हो जाते हैं जब वर्किंग स्टेज में होते हैं। और सेम यहाँ ये आप ऑब्जर्व करेंगे कि ये लाइट को रेडिएट करते हैं, तो ऑप्टिकल प्रॉपर्टी यहाँ शो करते हैं, राइट। तो इस कंसेप्ट के बाद में आप देख पाएंगे कि जो फॉरबिडन गैप होगा between the conduction band and valence band that you define in terms of energy gap E G, अगर उसके इक्विवेलेंट आप कोई फोटोन प्रोवाइड करेंगे तो वहाँ स्टिमुलेटेड एमिशन हो जाएगा। तो ये इस पिक्चर के थ्रू आप देख पाएंगे कि ये वैलेंस बैंड है और ये कंडक्शन बैंड है। यहाँ top of the valence band E V से रिप्रेजेंट की है और bottom of the conduction band E C से रिप्रेजेंट की है। एक इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड के अंदर है, एक photon of H nu energy का स्ट्राइक करता है और रिजल्ट में मिलते हैं आपको दो फोटोन। ये दो फोटोन कौन है? पहला फोटोन है एक जिसने इंड्यूस किया और दूसरा फोटोन वो हुआ जो कि एमिशन के थ्रू मिला है।
और यहाँ इंटरेक्शन जो हुई है आपकी वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन इंड्यूस जिसको आप बोलते हैं स्टिमुलेटेड एमिशन, वो हुआ है और उसके रिजल्ट में मिले हैं आपको दो फोटोन। देखिए इस साइड में ये आपका P और N junction है, उसके बीच ये डिप्लेशन रीजन है जहाँ पे ये फिनोमिना हुआ है। ये भी आपको माइंड में रखना है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं कि फॉरवर्ड बायसिंग प्रोवाइड कर देते हैं और P जो ये सरफेस आप देख रहे हैं ये रफ सरफेस है और ये जो सरफेस है ऑप्टिकली फ्लैट है, राइट, जहां से आप लाइट को ऑब्जर्व करते हैं। तो अब अगर यहाँ आपको रेजोनेट कैविटी अगर यहाँ पे बनाना हो तो क्या करेंगे आप, तो एक मिरर आप इस साइड में रख देंगे, एक मिरर इस साइड में रखेंगे, राइट। एक परफेक्टली रिफ्लेक्टर होगा, एक पार्शियली रिफ्लेक्टर होगा, जिसके थ्रू आपको laser लाइट मिलेगी। तो ये कंसेप्ट यहाँ पे माइंड में रखना है कि जो एमिशन हुआ है ऑफ the photon वो आपका डिप्लेशन रीजन के अंदर हुआ है, right. The perpendicular uh, to the plane of the junction are polished and the remaining side of the diode are rough. तो जब आप फॉरवर्ड बायस प्रोवाइड करते हैं in terms of the current, तो जब स्मॉल करंट होगा स्पॉन्टेनियस एमिशन डोमिनेट करता है एंड एज ए रिजल्ट आपको मिलते हैं ऑल डायरेक्शन के फोटॉन्स। और जब एक क्रिटिकल वैल्यू पे आप पहुंचा देते हैं करंट को, तब वो थ्रेशोल्ड वैल्यू जो है तब होगा स्टिमुलेटेड एमिशन डोमिनेट। तो ये P और N जो यहाँ पर है ये हाईली जो है इम्प्यूरिटी इनके अंदर ऐड की हुई है, मतलब ये इसको मैं थोड़ा कहूँ कि ये प्रोटॉन आपके P plus और N plus का मतलब ये है कि जो कंसंट्रेशन है, कंसंट्रेशन जो आपकी इम्प्योरिटी की है वो बहुत ज़्यादा है, राइट। और आपको ये एक डायरेक्शन में laser कैसे मिलेगी तो वो मैं आपको बोल चुका हूँ। Diode laser are low power laser and used as optical light source in optical communication purpose. यहाँ इस टॉपिक के अंदर मैंने कुछ ऐड कर दी है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ laser लाइट, जैसे कि number one, laser light is highly directional. और अभी ये टॉपिक कंटिन्यू है जो आपका Semiconductor LASER है, लेकिन उसके साथ ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इसको आप देख पाएंगे, समझ पाएंगे तो और ज़्यादा क्लियर होगा concept. Number two, laser light is highly coherent. Laser light जो होती है वो कोहेरेंट लाइट होती है और मोनोक्रोमेटिक होती है ये भी। और number three, laser light can be sharply focused होती है, ट्यूनिंग होती है, ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है। Application of the laser light जब आप देखते हैं तो स्मॉलेस्ट laser है, use for telephone communication, optical fibre. आप एक्सपेरिमेंट भी करते होंगे ऑप्टिकल फाइबर का, वो laser लाइट है। तो ये रिसर्च के पर्पज से भी यूज करते हैं और इसका डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री के अंदर एप्लीकेशंस हैं, इंटरफेरोमेट्री, होलोग्राम्स लाइक this. तो ये इसके पॉसिबल एग्जांपल्स हैं।
मेडिकल एप्लीकेशन है। तो यहाँ जो मुझको फोकस करना है जिस पॉइंट पर, वो आपका एनर्जी बैंड डायग्राम है। तो किसी भी पी और एन टाइप सेमीकंडक्टर को अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर होगा वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड। और जब इन Semiconductor मटेरियल को जैसे कि कैटेगराइज किया है पी टाइप और एन टाइप, आप ज्वाइन कर देते हैं तो होती है पी एन जंक्शन। तो पी एन जंक्शन के अंदर आपका जो एनर्जी बैंड फॉर्मेशन होगा वो इस वे में होगा। यहाँ ये जो स्लोप आप देख रहे हैं ये एक्चुअली पोटेंशियल बैरियर है, जिसको आप बैरियर हाइट बोलते हैं, राइट। डिप्लेशन रीजन के अंदर जो आपके पॉजिटिव स्टेबल आयन बचते हैं तो उनकी वजह से जो पोटेंशियल डेवलप होता है उसको यहाँ शो किया गया है। तो ये स्लोप एक्चुअली उस बैरियर हाइट को इंडिकेट करता है। और जितने एरिया के अंदर आपको ये दिखाई पड़ रहा है, राइट, ये यहाँ से मैं अगर स्टार्ट करूँ और यहाँ तक ये स्लोप यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ पे ख़त्म हुआ, तो ये जो थिकनेस है, राइट, ये जो विड्थ है बेसिकली ये डिप्लेशन रीजन को इंडिकेट करती है, राइट। तो ये पी टाइप का हुआ। पी टाइप में आप देख रहे हैं कि ये हाइट पे है as compare to the N type, और यहाँ आपका ये कंडक्शन बैंड की बॉटम और ये कंडक्शन बैंड की bottom towards the P type. Point क्या है? पॉइंट ये फर्मी एनर्जी लेवल है। फर्मी एनर्जी लेवल एक्चुअली वो एनर्जी लेवल है जिसके नीचे सारी एनर्जी स्टेट जो क्वांटम स्टेट है वो फिल्ड होती हैं बाय the electrons, और जिस इसके ऊपर जितनी भी स्टेट्स होंगी वो सारी एम्प्टी होंगी। तो आप एक आइडिया ले लेंगे कि फर्मी एनर्जी यहाँ आपका वैलेंस बैंड में इस साइड है पी टाइप, तो यहाँ ये सब एम्प्टी स्टेट्स हैं। That means you can say कि भाई वहाँ पर आपके सारे वैकेंसीज हैं, वहाँ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो इसका मतलब ये किसके लिए हुआ आइडिया, ये हुआ होल्स के लिए। यहाँ आप देख पा रहे हैं इस साइड में ये कंडक्शन बैंड है और ये कंडक्शन बैंड की बॉटम है और इसके यहाँ तक ये फर्मी एनर्जी लेवल है। फर्मी एनर्जी लेवल जैसे कि मैं बोल चुका हूँ बताता है कि उस तक up to that level all the energy levels are completely filled and above that वो एम्प्टी हैं। तो यहाँ पर ये सारा फील्ड है, तो ये इलेक्ट्रॉन्स हैं इन कंडक्शन बैंड। अगर आप इसको थोड़ा सा करंट प्रोवाइड करेंगे तो इलेक्ट्रॉन जो है फ्री इलेक्ट्रॉन है वो स्टार्ट कर देंगे मूवमेंट इनसाइड the material जो भी अवेलेबल है। तो इसको थोड़ा सा पिक्चर, एक्चुअल जो पिक्चर है उसके साथ में देखते हैं और इसको थोड़ा स्किप मैं कर देता हूँ। यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मैं पहले भी बोल चुका हूँ आपको, वो गैलियम आर्सेनाइड है and this is the responsible for the laser light. ये ऑप्टिकल प्रॉपर्टी शो करता है when electron and hole recombine. P plus N plus का मतलब ये हुआ कि P plus ये है कि यहाँ डोपिंग बहुत ज़्यादा है, तो जो इम्प्यूरिटी एटम्स हैं उनको बहुत ज़्यादा ऐड किया हुआ है। एज ए रिजल्ट जो होल होंगे बहुत ज़्यादा आएंगे एंड सेम कंसेप्ट इम्प्लाई होगा ये आपके इलेक्ट्रॉन पर। यहाँ जो इम्प्यूरिटी है एन टाइप की वो बहुत ज़्यादा ऐड की हुई है, तो कंसंट्रेशन जो इम्प्यूरिटी के होंगे बहुत ज़्यादा होगी। एज ए रिजल्ट जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर है वो भी ज़्यादा होगा।
तो इस पिक्चर को एक्सप्लेन करना है तो पहले पिक्चर में मैं जब आपको बोल रहा था कि ये फर्मी एनर्जी लेवल से नीचे नीचे सारी एनर्जी स्टेट फील्ड है, तो इसको आप इस वे में देख सकते हैं जो शेडेड एरिया है, और अबव जो भी पोर्शन बचता है, जैसे कि आप वैलेंस बैंड देख पा रहे हैं इस साइड ये और पी टाइप का, तो यहाँ पर वैकेंसी में बोल रहा था तो ये होल्स हैं, और एन टाइप में ये जो बिलो the Fermi energy है ये सब फील्ड स्टेट्स हैं, इसका मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है। और ये एनर्जी बैंड डायग्राम एक्सप्लेन हुआ है आपका विदाउट बायसिंग, मतलब कि अभी कोई भी करंट को इसके साथ में जोड़ा नहीं है। कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड का जो डिफरेंस है उसको एनर्जी गैप से हम लोग शो करते हैं, तो वो सारे कंसेप्ट यहाँ यूज किए हैं। इस पिक्चर के अंदर जो आप सेकंड पिक्चर देख पा रहे हैं इस साइड में ये, तो ये पिक्चर कब का है? ये एनर्जी बैंड डायग्राम है एक्चुअली तब का जब हम लोग फॉरवर्ड बायसिंग प्रोवाइड कर देते हैं। तो जितना करंट ज़्यादा प्रोवाइड करेंगे उतना ही पोटेंशियल बैरियर की हाइट कम होगी, राइट। तो हुआ क्या है एक्चुअली, यहाँ इस पिक्चर और इस पिक्चर में आप डिफरेंस ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये जो हाइट है, ये जो स्लोप की हाइट आप देख रहे हैं और यहाँ जो स्लोप की हाइट देख रहे हैं वो बड़ी कम है, राइट, इसके हाफ है। तो इसका मतलब ये हुआ है कि जब फॉरवर्ड बायसिंग आप प्रोवाइड करते हैं तो पोटेंशियल बैरियर डिक्रीज कर जाता है और जो इलेक्ट्रॉन और है तो वो जंक्शन को क्रॉस कर सकते हैं। तो वो ही आइडिया यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जो कंडक्शन बैंड था वो यहाँ शिफ्ट हुआ है इन the depletion region. पहले ये पोर्शन यहाँ तक था और इसको अब अगर आप देखते हैं तो ये रीजन जो है इंक्रीज हुआ है and it penetrates the depletion region यहाँ। उसी तरीके से आप ये वैलेंस बैंड देख पा रहे हैं इसका पी टाइप का, तो ये actually in side basically of depletion region है। यहाँ ही एक्चुअल गेम स्टार्ट होगा और यहाँ से ही वो एक्सप्लेनेशन आएगी आपकी एल ई डी की। When you provide the forward bias क्या होगा कि जो आपका पोटेंशियल बैरियर है ऑब्वियस है वो रिड्यूस हो जाएगा। और एक जो हम लोग अभी बात कर रहे थे कि स्पॉन्टेनियस एमिशन कब डोमिनेट करता है, वो एक स्मॉल करंट है, threshold value of the current उससे नीचे नीचे रहेंगे तो स्पॉन्टेनियस एमिशन होगा। और एल ई डी के अंदर स्पॉन्टेनियस एमिशन होता है, वो कहाँ होगा तो वो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ आपके पास में फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है इन कंडक्शन बैंड और लोअर साइड में आपका ये जो है होल्स अवेलेबल है, इसका मतलब वैकेंसी अवेलेबल है। तो डिप्लेशन रीजन के अंदर जब ये इलेक्ट्रॉन होल रिकम्बिनेशन होगा तो फोटोन एमिट्स होंगे in all directions and because of that you observe the laser light तो नहीं मिलेगी लेकिन एक कलर की आपको लाइट मिलेगी। एक ही कलर की लाइट क्यों मिलती है? क्योंकि यहाँ से और यहाँ तक का जो एनर्जी डिफरेंस है वो कांस्टेंट है। And further if you increase the current amount, तो ये जो आप फोटोन देख पा रहे हैं डिप्लेशन रीजन के अंदर, ये बाहर एमिट हो जाएंगे, इस डिप्लेशन रीजन से बाहर आएंगे और रेस्पॉन्सिबल होंगे to induce other electrons which are in conduction band. जो कंडक्शन बैंड के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो पहली पिक्चर में दिखाया था उसी के अकॉर्डिंग वो उसको इंड्यूस कर देंगे। तो इसका एक पिक्चर है, मैं आपको थोड़ा सा और क्लियर कर दूं यहाँ पर इस एनर्जी बैंड डायग्राम के थ्रू, और रेफरेंस लिया है यहाँ पर, तो ये उसका क्रेडिट है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से सारी information I am just explaining, लेकिन actual credit for the picture and all the things are goes to them. अब ये hole in valence band, electrons, electron in conduction band, ये सभी कुछ मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ in last slide. E V naught, that is the difference between this, right, F N Fermi energy level to the N side to the A top जो कंडक्शन बैंड किया है, this is E V naught. E G energy gap, E V, right, E, ये सब एफ ई, ये एक्सप्लेन हो चुके हैं। तो यहाँ हुआ क्या है कि एक्चुअली जैसे आप फॉरवर्ड बायसिंग कर रहे हैं तो यहाँ ये और इलेक्ट्रॉन होल रिकम्बिनेशन हुआ है और इलेक्ट्रॉन एमिट हुए। तो जो पिक्चर मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ एक्चुअली वो पहली पिक्चर थी जो जिसमें आपने ऑब्जर्व किया था कि फोटोन कहाँ से एमिट हुए हैं। तो इस पिक्चर में आप देख पा रहे हैं कि ये डिप्लेशन रीजन है और डिप्लेशन रीजन के अंदर इलेक्ट्रॉन होल रिकम्बिनेशन होगा तो वहाँ से फोटोन एमिट होंगे, तो ये वो फोटोन है। अब अगर यहाँ पर आप इस साइड में मिरर रख देंगे और इस साइड में मिरर रख देंगे तो वो रेजोनेटर कैविटी बन जाएगी, राइट। तो, तो फोन यहाँ एक को आप परफेक्टली रिफ्लेक्टर कहेंगे और दूसरा जो पार्शियली रिफ्लेक्टर होगा जिसके थ्रू आपको laser लाइट मिलेगी। I hope कि आपको बेसिक आइडिया Semiconductor LASER का क्लियर हुआ होगा। If you have any question you can ask in comment box. So thanks for watching this video and for your time also. If the information is helpful, you can like, share and subscribe, and also you can ask the question, you can suggest the topic. Thanks once again.